मध्य प्रदेश आज विश्व में नवकरणीय ऊर्जा के मामले में पांचवें पायदान पर है और प्रदेश की मोहन सरकार इस राज्य को नंबर वन बनाएगी। ये दावा सरकार के मंत्री राकेश शुक्ला ने MP NEWS के editor in chief doctor Mahendra Singh के साथ EXCLUSIVE बातचीत के दौरान किया। इसी के साथ ही उन्होंने ओंकारेश्वर में दुनिया के पहले फ्लोटिंग सोलर प्लांट को लेकर भी कई महत्वाकांक्षी बातें कही हैं। देखिए खास बातचीत।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक परिकल्पना को संजोया है कि आने वाले कल में हमारा भारत देश जो है खुद नवकरणीय ऊर्जा पर आत्मनिर्भर देश कहलाएगा। किस तरह से राष्ट्र के इस बड़े सपने को साकार करने के लिए हिंदुस्तान के दिल एमपी में मध्य प्रदेश की मोहन सरकार नित नए नवाचार कर रही है और कैसे मध्य प्रदेश की मोहन सरकार में मंत्री राकेश शुक्ला जी ने कई नवाचार किए और नवकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में मध्य प्रदेश पूरे विश्व में पांचवें पायदान पर विराजमान है। आने वाले दिनों में क्या MP को नंबर वन वो राज्य बनाने वाले हैं? आइए बातचीत करते हैं मंत्री जी से। आ, मंत्री शुक्ला जी, किस तरह से आप देख रहे हैं नवकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में कई नवाचार किए हैं और आपने दूरदृष्टि पक्का इरादा रख करके कई योजनाएं तैयार की हैं, कई महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट्स हैं। आने वाले दिनों में सरकार इस दिशा में नवकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में क्या नवाचार आपके नेतृत्व में करने वाली है?
क्या है कि अभी जब से सरकार बनी माननीय मोहन जी के नेतृत्व में, तब से विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव, दो चुनाव लगभग लगभग लगातार रहे।
जी। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और जो आज तक की स्थिति है कि ये मोदी जी का सपना है, माननीय प्रधानमंत्री जी के सपने के अनुसार वो चाहते हैं कि जहाँ तक मेरी जानकारी है कि आपने देखा होगा कि पहले पाँच साल उनकी स्वच्छता पर गए, दूसरे पाँच साल उनके जल जीवन मिशन पर गए, और ये भी मुझे विश्वास है कि ये पाँच साल उनके सोलर पे ही जाएंगे।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। जी। वाह।
और ये हम सब लोगों का सौभाग्य है कि माननीय प्रधानमंत्री जी की गारंटी जिस पर रहती है तो गारंटी की भी मोहर उस पर रहती है, और माननीय मुख्यमंत्री जी उतने ही गंभीर हैं और उस विषय को लेकर जो सोलर के क्षेत्र में हम बहुत जल्दी मध्य प्रदेश में आज कुछ योजनाएं ऐसी चल रही हैं और कुछ योजनाओं के बारे में हम लगातार लगे हैं कि नई योजनाएं शुरू हों।
जी। हम्म। जी। जी। जी।
और अभी मैं चूँकि बोलने की स्थिति में नहीं हूँ, लेकिन बोलूँगा नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि हम एक आध महीने में, एक आध महीने में कोई काम ऐसा करें जिस पर से जो आप लोगों को दिखे, प्रदेश को दिखे कि ये काम आगे बढ़ रहा है।
जी। जी। बिल्कुल। हाँ, हाँ।
लेकिन जब तक हो नहीं जाता तब तक कहने की बहुत ज़्यादा आदत नहीं है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और इसलिए सोलर के क्षेत्र में अभी हमने शाजापुर का भी दौरा किया तो साढ़े चार सौ मेगावाट की हमारी बिजली का उत्पादन जल्दी से शुरू होने वाला है।
ओके, ओके।
आपका, आप कभी, मैं तो आपसे को भी आमंत्रित करूंगा कि आप फ्लोटिंग सोलर हमारा पानी पर है जो ओंकारेश्वर में, और उस पर काम चल रहा है।
जी, जी। सोलर। जी। जी, जी।
सौ मेगावाट के उत्पादन शुरू भी हो गया है और एक सौ अठहत्तर मेगावाट उसमें काम जल्दी पूरा होगा उसका, जो विश्व का एकमात्र फ्लोटिंग सोलर होगा।
ओके। हम्म, हम्म। बहुत बढ़िया।
और अभी हम भी वहाँ जाने वाले हैं।
जी।
इसी प्रकार से हमारे यहाँ मुरैना में है, मुरैना में भी हम लगातार प्रयास कर रहे हैं एक बड़ा प्रोजेक्ट वहाँ भी जाए।
जी। ओके।
और लगातार इस प्रयास में है कि टीम को चूँकि लगा के कि किस तरीके से कहाँ ज़मीन लेके किस योजना के तहत हम आगे बढ़ें।
बिल्कुल। जी।
और विचार तो हमने ये भी किया है कि एक बार माननीय मुख्यमंत्री जी को विश्वास में लेके हमको सोलर समिट भी करना चाहते हैं।
जी। बहुत
अब देखो, सोचा है भगवान चाहेगा तो उसको ज़रूर करेंगे और बहुत व्यापक स्तर पे उसको करने का मुख्यमंत्री जी की सलाह से करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। एक बड़ी महत्वाकांक्षी योजना है ओमकारेश्वर का आपने जिक्र किया, फ्लोटिंग सोलर प्लांट, ये वर्ल्ड का पहला है जिसको एमपी इसकी शुरुआत कर रहा है। इस नवाचार को कैसे आप आने वाले दिनों में गति देंगे और आपको लगता है कि आने वाले दिनों में ओमकारेश्वर जो है मध्य प्रदेश का एकमात्र ऐसा डेस्टिनेशन होगा जो कि सोलर एनर्जी के जनरेशन में मध्य प्रदेश को अग्रणी राज्य की दिशा में भी ले जा पाएगा? आपकी इस महत्वाकांक्षी योजना को लेकर क्या राय है?
मैंने मैंने आपको बताया कि फ्लोटिंग सोलर विश्व का पहला प्लांट है हमारा और उसकी यात्रा हम और आप साथ साथ करेंगे और उसका काम मुझे लगता है दो तीन महीने में पूरा हो जाना चाहिए।
जी। जी।
और मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करूँगा कि बड़ा विश्व का पहला है मध्य प्रदेश में फ्लोटिंग वाला, तो कम से कम शाजापुर और ओंकारेश्वर स्वयं माननीय प्रधानमंत्री जी इसको इनॉग्रेशन में आएँ और उस समय मुझे लगता है मुरैना का भी टेंडर हमारा होगा, तो एक मैं कोशिश करूँगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा इसका लोकार्पण हो।
जी। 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 आपके गृह क्षेत्र की बात करें तो मुरैना को आत्मनिर्भर बनाने के लिए खासतौर पर सौर ऊर्जा के विस्तारीकरण को लेकर क्या योजनाएँ आपने तैयार की है और आपको लगता है कि नवकरणीय ऊर्जा के मामले में एमपी को नंबर वन राज्य का दर्जा भी आने वाले समय में मिल सकता है, ऐसी संभावनाएँ जताई जा सकती
मेरी कोशिश यही रहेगी कि देश में नंबर वन पे मध्य प्रदेश रहे और कुछ समय में मुझे लगता है हो सकता है छः एक महीने लगे, छः एक महीने में तस्वीर साफ भी होगी।
हैं? जी। हम्म, हम्म।
छः एक महीने में हमारी कोशिश रहेगी कि तस्वीर साफ हो कि कहाँ कहाँ किस किस प्रकार से। करीबन हम अभी पंप के क्षेत्र में सैंतालीस हज़ार टेंडर करने जा रहे हैं, तो जिस पर से मुझे लगता है कि वो आवेदन तो बहुत दिनों की पेंडेंसी भी है और उसमें जल्दी से उसको किस तरीके से शुरू किया जाए, टेंडर प्रक्रिया भी उसकी लगभग लगभग पूरी होने वाली है।
जी, जी।
तो अन्य क्षेत्रों में भी कहाँ कहाँ ज़मीन इसकी संभावनाएँ और हैं। नीमच में हम करीबन चौदह सौ मेगावाट का एक नीमच में भी है। तो इस प्रकार से पूरे मध्य प्रदेश भर में शिवपुरी में भी, गुना शिवपुरी अशोकनगर में भी कहीं जगह को हम तलाश रहे हैं। हमने ये भी कहा है कि बीहड़ की भूमि को भी, जो चूँकि हमारे यहाँ वैसी भूमि नहीं है, लेकिन बीहड़ की भूमि को इसमें शामिल किया जाए, तो जिससे क्या है कि हमारे यहाँ पर्याप्त ज़मीन है हम, हमारे संभाग में, तो और ज़्यादातर बीहड़ की है वो, तो इसलिए हमने किया है। अब उससे आगे बढ़ रहे हैं आप लोगों के सहयोग से, और मध्य प्रदेश कैसे नंबर एक पर आए इसका प्रयास करेंगे सबके सहयोग से।
आखिर में जाते जाते मंत्री जी क्या कहना चाहेंगे, आ, क्या मध्य प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में कोई जनता से भी आप अपील करेंगे ताकि इस नवाचार को जनता का भी उतना प्रतिसाद मिले और पब्लिक पार्टिसिपेशन अगर किसी गवर्नमेंट स्कीम के साथ हो जाता है तो उसकी सफलता की गारंटी मिल जाती है, तो जनता से, एमपी की जनता से क्या मंत्री जी की तरफ से अपील हो?
माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में, मुख्यमंत्री जी की गारंटी है, मान-, माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में वो गारंटी ले ही रहे हैं। केवल विभाग की दृष्टि से केवल मैं इतना ही कहूँगा कि जनता जनार्दन अगर इसको, क्योंकि आगे भविष्य इसी का है, आगे आने वाला भविष्य सोलर का है, बिजली का नहीं है, और लोग इस पर आगे आएँ और योजनाओं का कहीं ना कहीं इसमें जानकारी लें और योजनाओं के माध्यम से अपने यहाँ क्या काम कर सकते हैं उस क्षेत्र में। चूँकि प्रधानमंत्री जी की इच्छा है तो बैंक भी इस लोन देने के लिए तैयार है, आपके सब्सिडी भी किन्हीं योजनाओं पर मिल रही है, लेकिन दीर्घकालिक अगर कोई योजना अगर सोलर के क्षेत्र में ही मिलेगी आपको, और मध्य प्रदेश का सर्वांगीण विकास जो गैर परंपरा परंपरागत ऊर्जा स्रोतों से ये हासिल है, तो इसलिए भविष्य इसका है और लोगों को इसमें आगे आना चाहिए।
बहुत शुक्रिया। तो आपसे मंत्री राकेश शुक्ला जी, जो कि ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि मध्य प्रदेश को नवकरणीय ऊर्जा के मामले में, सौर ऊर्जा के मामले में एक आत्मनिर्भर राज्य वो बनाने का सपना देखते हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मंशा के अनुरूप मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की योजना के तहत आने वाले दिनों में ओमकारेश्वर में विश्व का पहला फ्लोटिंग सोलर प्लांट जो है वो रफ्तार पकड़ेगा और एमपी इस मामले में आत्मनिर्भर राज्य आने वाले वक्त में कहलाता नजर आएगा। फिलहाल मेरे सहयोगी अरुण यादव के साथ doctor Mahendra Singh, MP news, Bhopal.